हेलो दोस्तों, सो देखिए आज की इस वीडियो में हम द्विघात बहुपद से संबंधित एक प्रश्न को हल करेंगे और जो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्लास टेंथ का क्वेश्चन है। ठीक है, तो देखिए आपके सामने प्रश्न क्या है, यदि alpha comma beta alpha comma beta बहुपद दो एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस पंद्रह के शून्यक हैं, शून्यक मतलब हल हैं, तो one upon alpha plus one upon beta का मान क्या होगा। ठीक है, तो हमें ये हल करना है। तो देखिए आपको हल किस तरीके से करना है वो हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो देखिए आपके पास में बहुपद क्या है, देखिए आपके पास में बहुपद है, बहुपद टू एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स और प्लस पंद्रह, ये बहुपद है। ठीक है, देखिए अब आपको यहाँ पे क्या करना है, इस बहुपद की तुलना करनी है। क्या करनी है, तुलना। तो यहाँ पे लिखेंगे बहुपद यानी की तुलना A x square plus B x plus C से करने पर आपको इस बहुपद की तुलना, देखिए ये क्या है, द्विघात बहुपद का एक व्यापक रूप है, इससे तुलना करेंगे। तो देखिए तुलना करने पर आपको क्या मिलेगा, देखिए ये एक्स स्क्वायर है तो इसके आगे क्या ये अंक है तो ये ए की वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि ए बराबर कितना हो जाएगा, दो। ठीक है, आपको ये तुलना करनी पड़ेगी। देखिए यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स है, तो बी का आपके पास ये मान होगा वो कितना हो जाएगा, बी बराबर हो जाएगा देखिए माइनस ग्यारह, कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह। अब आप यहाँ देखिए सी बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे आपका पंद्रह। ठीक है, इतना आपको कर लेना है। ठीक है, अब देखिए आपके पास में ये शून्यक थे इसके अल्फा कॉमा बीटा, तो आपको यहाँ पे निकालना है क्या, मूलों का योगफल, यानी कि जो शून्यक है इनको ही मूल कहते हैं। हम निकालेंगे यहाँ पे इनका योगफल, क्या निकालेंगे, अब यहाँ पे लिखिए, तो देखिए आपको शून्य क्या दिए गए हैं, शून्यक आपको दिए गए हैं अल्फा कॉमा बीटा दिए गए हैं। तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं कि अल्फा प्लस बीटा यानी शून्यकों का योगफल। तो फॉर्मूला हमारे पास होता है माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, तो इसकी वैल्यू निकालिए, देखिए minus B upon A, minus B, तो आपके पास में जो बी है वो कितना है, माइनस ग्यारह। तो आप देखिए माइनस तो पहले से लगा हुआ है और माइनस ग्यारह अपॉन में क्या है ए, तो ए का मान कितना है दो। तो जब आप इसको हल करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास में आएगा ग्यारह बट्टे में दो। ठीक है, अब निकालेंगे मूलों का गुणनफल यानी कि अल्फा बीटा, तो ये होता है सी अपॉन ए। तो देखिए सी की वैल्यू क्या आपके पास में पंद्रह और बटे में ए का मान कितना है दो, इतना आपको निकाल लेना है। अब देखिए आपको मान किसका निकालना है, मान निकालना है इसका, किसका निकालना है देखिए one upon alpha plus one upon beta, हमें इसका मान निकालना है। तो इसको हम क्या करेंगे, हल करेंगे। तो देखिए हल कैसे करेंगे, इन दोनों का जब आप एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपके पास में कितना, अल्फा बीटा। ठीक है, तो अल्फा का इधर डिवाइड करेंगे तो अल्फा से अल्फा कैंसिल क्या बचा, बीटा, तो ये बीटा हो जाएगा प्लस बीटा से भाग करेंगे तो बीटा कैंसिल क्या आ जाएगा, अल्फा हो जाएगा। तो आपके पास में ये क्या है कि अल्फा प्लस बीटा, आप इसको लिख सकते हैं, तो अल्फा प्लस बीटा और बटे में यहाँ पे क्या आपका अल्फा बीटा। ठीक है, अब देखिए आपको क्या करना है, देखिए अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का क्या मान है ग्यारह बटे दो, तो ग्यारह बटे में दो अपॉन, अब देखिए अल्फा बीटा, तो अल्फा बीटा का आप मान कितने निकाले हैं पंद्रह और बटे में दो। ठीक है, इतना कर लेंगे। अब इसके बाद में देखिए आगे क्या करना है, तो जब भी ऊपर भी भिन्न हो नीचे ही भिन्न हो, तो ऊपर वाली भिन्न को तो हम ऐसे ही लिख देते हैं ग्यारह बट्टे दो गुणा नीचे वाली भिन्न को उल्टा कर देते हैं, यानी इसके जो नीचे नंबर है वो कहाँ चला जाएगा ऊपर, और ये कहाँ जाएगा यहाँ पे। तो देखिए जब ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास में क्या आएगा, यहाँ पे देखिए ग्यारह आएगा और नीचे क्या है पंद्रह, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से आप इसको हल कर सकते हैं। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करें। Thank you.